that as a great Indian bastard है इस बर्द कर्ण हर तीसर जौते साल को इन एक क्वंस्जन प्रिलंब में आ जाता है और इस साल भी एक क्वंस्जन से इस का इस बर्ड का जिकर था तो बिंग एन इंपोर्टन असलिए मैं इसको över किया है इस बर्ड का साइंटिफिक नेम है आडियोटिस निगरी सेप्स ग्रेट इंडियन बस्टर्ड राजस्तान का स्टेट बर्ड है और ये इंडियन वाइड लाइफ प्रोटेक्शन एक 1972 के शिडियूल वन में लिस्टेड है साइट्स में ये अपेंडिक्स वन में इक्लूडड है आईउसीन की लिस्ट में ये क्रिटिकली एंडेंजर है लगबग 200 बर्ड सी बज़े हैं और इनको बेस्ट कंसर्वेशन की जरूर थे ग्रेट इंडियन बस्टर्ड एक लाज साइज बर्ड है राजस्तान में लोकली इसे गुदावन कहा जाता है और ये बर्ड वन मेटर तक टाल हो सकता है और इसका वेट 15 से 80 केजी हो सकता है इसके फॉरहेड पर एक ब्लैक क्राउन होता है और neck तथा head पेल तथा wings पर black, brown और grey shades होती है male और females की almost height same होती है but males में जो crown है, head पर जो crown होता है ये large size का होता है comparatively females से larger होता है और इनकी breast के across एक black color का band होता है males में गular pouch भी होती है जो female में absent होती है ये गular pouch, resonant organ का काम करती है और इसकी help से, जो male bird है, ये loud mating calls प्रड्यूस करता है Great Indian Bustard, mostly monson season में breed करता है females जो है, ये ground पर ही egg ले करती है और at a time ये single egg ले करती है सिर्फ females ही अगे egg की care करती है और ये young ones है ये next breeding तक ही अपनी मदर के साथ रहती है Great Indian Bustard एक omniverse bird है और ये grass seeds और grass ओपर, beetles और insects जो है इन पर feed करता है करता है ये रहे जो हूँी की बात्सअ मतंकश काहिए